आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, our question is the first genetic material is. जो आपका जेनेटिक मटेरियल क्या होता है कि जो आपका एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर ट्रांसफर करता है, जिसकी वजह से आपकी जो इन्फॉर्मेशन होती है या जो करेक्टर्स आपकी एक जनरेशन के अंदर होते हैं वही आपकी सेकेंड जनरेशन के अंदर होते हैं। तो जेनेटिक मटेरियल आपका फर्स्ट कौन सा था? ऑप्शन है प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, डीएनए और आरएनए। अब डीएनए और आरएनए ही आपका जेनेटिक मटेरियल होता है, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट आपका ये ऑप्शन तो गलत हो जाएंगे। अब हम बात करें इन दोनों में से आपका फर्स्ट कौन सा था, तो वो था आपका आरएनए। आरएनए क्या होता है? राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। ये जो आपका जेनेटिक मटेरियल था आरएनए, ये आपका सबसे पहला था, फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल। अब हम बात करें कि आपकी जो लाइफ प्रोसेसेस होती हैं, जेनेटिक मटेरियल, ये जो आपकी लाइफ प्रोसेसेस होती हैं, लाइफ प्रोसेसेस की अगर हम बात करें तो ये जो आपकी इवोल्व हुई थी, इवोल्व हुई थी, ये किसके अराउंड हुई थी? आपकी आरएनए के अराउंड हुई थी। तो इवोल्व अराउंड आरएनए, इसीलिए हमारा जो आरएनए है वो क्या होता है? फर्स्ट जेनेटिक मटेरियल होता है। पर जो आपका आरएनए है, अगर हम इसकी बात करें तो यह एक जेनेटिक मटेरियल की तरह यूज होता ही था, साथ ही ये क्या होता था, as a catalyst, as a enzyme भी यूज होता था। तो RNA as a genetic material and catalyst दोनों की तरह यूज होता था। अब इसके करेक्टर्स की बात करें, आरएनए के करेक्टर्स की बात करें तो ये क्या था, बहुत ज्यादा रिएक्टिव था और साथ ही अनस्टेबल था। इसीलिए लेटर ऑन जिस फॉर्म में आपके जेनेटिक मटेरियल को जाना गया वो थी आपकी डीएनए, क्योंकि ये आपका लेस रिएक्टिव है और स्टेबल भी है जब हम बात करते हैं, कंपैरिजन करते हैं आपकी आरएनए से। सो ऑप्शन नंबर डी जो है वो आपका राइट आंसर है। With this, thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।